तू अनुग्रहित करें पहुत बड़ी ताकत है एक तरह से मेरे सामने लगु भारत मिनी इंडिया का स्वरूप दिख रहा है राज्य अलग है भाशा अलग है परंपरा अलग है लेकिन यहां मौजूद हर व्यक्ति एक ताकी मजबूत डोर से जुड़ा हुआ है मन के अनेक है लेकिन माला एक है तन अनेक है लेकिन मन एक है जेसे पंद्रा अगस हमारी स्वतंत्रता के उत्सव का और 26 जन्वरी हमारे गनतंत्र के जैगोष का दिवस है उसी तरह 31 अक्तुबर का ये दिन देश के कोने कोने में राष्ट्रियता के संचार का पर्व बन गया है पंद्रा अगस को दिल्ली के लाल किले पर होने वाला आयोजन 26 जन्वरी को दिल्ली के कर्तब्यपत पर परेड और 31 अक्तुबर को स्टेची अफ यूनिटी के सानिद्य में मान नर्वद्या के तड़ पर राष्ट्री एकता दिवस का ये मुख्य कारकम राष्ट्र उथान की त्री शक्ती बन गया है आज यहाँ पर जो परेड हुई जो कारकम प्रस्तूत किये गये उन्हाने हर किसी को अभिवूत किया है एकता नगर में आने वालों को सिर्फ इस भव्य प्रतिमा के ही दर्सन नहीं होते उसे सरदार साब के जीवन उनके त्याग और एक भारत के निर्मान में उनके योगदान की चलग भी मिलती है इस प्रतिमा के निर्मान गाता में ही एक भारत त्रेष्ट भारत की भामना का प्रतिमी में इसके निर्मान के लिए देश के कोने कोने से किसानों ने खेती के ओजार दिये लोह पुरुष्टी प्रतिवा के लिए लोहा दिया देश के कोने कोने से मिट्टी लाकर यहां बॉल अफ यूनिटी का निर्मान हुआ यह कितनी बड़ी प्रेर्णा है इसी प्रेर्णा से ओत प्रोत करोडों की संख्या में देश वासी इस आयोजन से जुड़े हुए है लाखों लोग देश भर में रन फॉर यूनिटी में हिस्सा ले रहे है एक्ता के लिए दोड़ लाखों लोग सांस्कृतुक कारकमों के जरिये इसका हिस्सा बन रहे है जब हम देश में एक्ता का ये प्रवाद देखते हैं जब एक्सो चालीस करोड भारतियों में एक जुड़ता के ये भाव देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे सरदार साब के आदर्श ही एक भारत स्रिष्ट भारत का संकल्प बनकर हमारे भीतर दोड रहे हैं मैं इस पावन अवसर पर सरदार वल्लभाई पटेल के चरणों में नमन करता हूँ मैं सभी देश वास्यों को राष्ट्रे एक्ता दिवस की अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ मेरे परिवार जनों आने वाले पत्तीस साल भारत के लिए इस सताब्दी के सबसे महत्वपूर्ण पत्तीस साल है इन पत्तीस वर्सों में हमें अपने इस भारत को सम्रुद्ध बनाना है हमारे भारत को विक्सित बनाना है आजादी के पहले पत्तीस साल का एक ऐसा कालखंड आया था पिछली सताब्दी में जिसमें हर देश वासी ने स्वतंत्र भारत के लिए खुद को खपा दिया था अब सम्रुद्ध भारत के लिए बैसे ही अगले पचीस वर्स का अम्रुद्ध काल हमारे सामने आया है आउसर बन के आया है हमें सरदार पटेल की प्रेणा से हर लक्ष को हासिल करना है आज पूरी दुनिया भारत को देख रही है आज भारत उपलब्दियों के नए शिखर पर है G20 में भारत के सामर्थ को देख कर दुनिया हैरान हो गई है हमें गर्व है कि हम विश्व के सबसे बड़े लोकतंतर के इसाग को नई उचाई पर ले जा रहे है हमें गर्व है कि अनेक वैश्विक संकटों की बीच हमारी सीमाय सुरक्षित है हमें गर्व है कि अगले कुछ वर्षों में हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थीक शक्ती बनने जा रहे है हमें गर्व है कि आज भारत चांद पर बहां पहुंचा है जहां दुनिया का कोई देश नहीं पहुंच पाया हमें गर्व है कि आज भारत तेजस फाइटर प्रेन से लेकर आनेस विक्रान तक खुद बना रहा है हमें गर्व है कि आज भारत हमारे प्रोफेशनल्स दुनिया की अरवों खर्वों डॉलर की कम्पनियों को चला रहे हैं नित्रुत्व कर रहे है हमें गर्व है कि आज दुनिया के बड़े बड़े स्पोर्स इवेंट्स में तिरंगे की शान लगातार बढ़ रही है हमें गर्व है कि देश के युवा बेटे बेटियां रिकॉर्ड संख्य में मेडर्स जीत रहे हैं साथियों इस अम्रत काल में भारत ने गुलामी की मान्सिक्ता को त्याग कर आगे बढ़े का संकल्प लिया है हारत ने अपनी नव सेना के द्वज पर लगे गुलामी के निशान को हटा दिया है गुलामी के दौर में बनाये गए गेर का जरूरी कानुनों को भी हटाया जा रहा है IPC की जगह भी भारतिय न्याय सहीता लाई जा रही है इंडिया गेट पर जहां कभी विदेशी सत्ता के प्रतिनिदी की प्रतिमा थी अब नेताजी सुहास की प्रतिमा हमें प्रेणा दे रही है साथियों आज ऐसा कोई लक्ष नहीं है जो भारत पान सके ऐसा कोई संकल्प नहीं है जो हम भारत भासी मिलकर सिद्ध ना कर सके बीते नव वर्षों में देश ने देखा है कि जब सब का प्रयास होता है तो और संभव कुछ भी नहीं होता है किसने सोचा था कि कभी कश्मीर आर्टिकल 370 से मुक्त भी हो सकता है लेकिन आज कश्मीर और देश के बीच आर्टिकल 370 के वो दिवार गिर चुकी है सरदार साब जहां भी होंगे सबसे ज़्यादा प्रस्दत आनुभव करते होंगे और हम सब को आश्रवात देते होंगे आज कश्मीर के मेरे भाई बहन आतंगबात के साए से बहारा कर खुली हवा में सांस ले रहे हैं देश के विकास में कदम से कदम मिला कर चल रहे हैं यहां जो मेरे एक तरफ सरदार सरोवर बांध है वो भी पांच छे दसक से लटका हुआ था सब के प्रयास से इस बांध का काम भी बिते कुछ ही वर्षव में पुरा हुआ है साथियों संगल्प से सिद्धी का एक बहुत बड़ा उदारांध हमारा यह एकता नगर भी है दस पंदरा बर्ष पहले किसी ने सोचा भी नहीं था कि केवडिया इतना बदल जाएगा आज एकता नगर की पहचान ग्लोबल ग्रीन सीटी के तौर पर हो रही है यही वो शहर है जहां से दुनिया भर के देशों का ध्यान कितने वाले मिशन लाइप की शुरुवात हुई थी जब भी मैं यहां आता हूँ इसका आकर्शन और बढ़ा हुआ दिखता हूँ रिवर राफ्टिंग एकता कुरूच एकता नर्शरी एकता मौल आरोग्यवन कैक्टस और बटरफ्लाई गार्डन जंगल सफारी मियावा की फोरेस मेज गार्डन यहां परियट्रकों को बहुत आकर्शित कर रहे हैं पिछले छे महने में ही यहां तेड़ लाग से जादा पैड लगाये गए हैं सोलर पावर जनरेशन में सीटी गैस डिस्रिबिशन में भी एकता नगर भावत आगे चल रहा है आज यहां एक स्पेश्यल हेरिटेज ट्रेइन का एक नया आकर्शन भी जुड़ने जा रहा है एकता नगर स्टेशन और अमदाबाद के भी चलने वाली इस ट्रेइन में हमारी विरासत की जलक भी है और आदुनिक सुविधाई भी है इसके एंजीन को स्टीम एंजीन का लूक दिया गया है लिकिन यह चलेगी भीली से एकता नगर में एको फ्रेंडली ट्रांसपोर्ट की विवस्ता भी की गई है अभी हाँ परियाटरकों को इबस इगोल्फ कार्ट और इस साइकल के साथ पब्लिक बाइक शेरिंग सिस्टिम की सुविधावी मिलेगी पिछले पांच वर्षों में तेड़ करोड से जादा परियटक यहाँ आ चुके है और यह संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है इसका बहुत बड़ा लाब यहाँ के हमारे आदिवासी भाई बेनों को हो रहा है उन्हें रोजगार के नए साधन मिल रहे हैं साथियों आज पूरा विश्व भारत के संकल्प की द्रड़ता को भारत वास्यों के पवरुश और प्रकरता को भारतिये जनशक्ति की जीजी विशा को आदर और विश्वास से देख रहा है भारत की आविश्वसनिया आद तुलनिया यात्रा आज हर किसी के लिए प्रेणना का केंदर बन चुकी है लेकिन मेरे प्यारे देख स्वास्यों हमें कुछ बातों को कभी भी भूलना नहीं है उसो सदा सरवदा याद भी रखना है मैं आज राष्ट्रिय एकता दिवस पर प्रतेख देश्वासी से इस बारे में मेरे मन के भाव आज उनके सामने में प्रगट करना चाहता हूँ आज पूरी दुनिया में उथल पूथल मचिव हुई है कोरोना के बाद से कई देशों की अर्थववास्ता के हालत चर्मर आ गई है बहुत खराब है बहुत सारे देश तीस चालीस सालों की सबसे ज़्यदा महंगाई से आज जूज रहे हैं उन देशों में बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है ऐसी परिस्तिति में भी भारत दुनिया में अपना पर्चम लहरा रहा है हम एक के बाद एक चुनोंतियों को पार करते हुए लगातार आगे बढ़ रहे हैं हमने नए रिकोर्ड बनाए हैं हमने नए पैमाने भी बनाए हैं पिछले नव साल में देश जिन नितियों और निर्णों के साथ आगे बढ़ा है उसका प्रभाव भी आज जीवन के हर शेत्र में देख रहे हैं भारत में गरीबी कम हो रही है पांच वर्ष में साड़े तेरा करोड से जादा लोग गरीबी से बहार आए हैं हमें विश्वात मिला है कि हम देश से गरीबी को खत्म कर सकते हैं और हमें इसी दिशा में निरंतर आगे बढ़ते ही रह रहा है और इसलिए प्रतेग भारत वासी के लिए ये समय बहुत महत्वपूण है किसी को भी ऐसा कोई काम नहीं करना है जिस से देश की स्थिर्ता पर आँच आए हमारे कदम भटकने से हम लक्ष से भी भटक जाएंगे जिस परिश्रम से एक सो चालीस करोड भारतिया देश को विकास के पत्पर लेकर आए है वो कभी भी वर्थ नहीं होना चाहिए हमें भविश्य को ध्यान में रखना है और अपने संकल्पों पर दटे रहना है मेरे देश स्वासियों देश के पहले गिर्म मंत्री होने के नाते सरदार पटेल देश की आंतरिक सुरक्षा को लेकर बहुत सक्त रहते थे लोफुरुस्त है ना पिछले नव वर्षों से देश की आंतरिक सुरक्षा को कई मोर्चों से चुनावती मिलती रही है लेकिन हमारे सुरक्षा बलों की दिन राती मैनत भी और उसकी वेद्या से देश के दुश्मान अपने मनसुबों में पहले की तरह काम्याब नहीं हो पा रहे लोग अब भी उस दौर को नहीं भुले हैं जब भीड भरी जगों पर जाने से पहले मन संका से भर जाता था योहारों की भीड बाजार पबलिक प्लेस और जो भी आर्थिक गतिविद्यों के केंद्र होते थे उन्हें निशाना बना कर देश के विकास को रोकने की साजिस होती थे लोगों ने बलास के बाद की तबाही देखी है मम के दमाकों से हुई बरबादी देखी है उसके बाद जाच के ड्राम पर उस समय की सरकारों की सुस्ती भी देखी है आपको देश को उस दौर में वापस लोटने नहीं देना है हमारे सामर्त से उसे रोकते ही रहना है जो लोग देश की एकता पर हमले कर रहे है हम सभी देशवासियों को उन्हें जानना है पैचानना है समझना है और उनसे सतर्क भी रहना है साथियों देश की एकता के रास्ते में हमारी विकास यात्रा में सबसे बड़ी रुकावट है तुष्टी करण की राजनीती भारत के बीते कई दसक साक्षी है कि तुष्टी करण करने वारों को आतंगवाद उसकी भायानक्ता उसकी विक्रालता कभी दिखाई नहीं देता तुष्टी करण करने वारों को मानवता के दुष्वनों के साथ खड़े होने में संकोच नहीं हो रहा है वातं की गतिविद्यों की जाजमें कोता ही करते हैं वो देश विरोधी तत्वा पर सक्ति करने से बचते हैं तुष्टी करन की सोच इतनी खतरनाख है कि वातं क्यों को बचाने के लिए अदालत तक पहुँच जाती है ऐसी सोच से किसी समाज का भला नहीं हो सकता इससे कभी देश का भी भला नहीं हो सकता एक ता को खत्र में डालने वाली ऐसी सोच से हर पल हर समय देश के हर कोने में हर देश वासी को सावधान रहना ही है मेरे प्यारे देश वासियों अभी देश में चुनाव का भी माहुल बना हुआ है राज्यों में चुनाव की प्रक्रिया चल ही रही है दुर्भाग्य से ये पोलिटिकल धड़ा ऐसे ऐसे हत्कंडों को अपना रहा है जो समाज और देश के खिलाफ है ये धड़ा अपने स्वार्थ के लिए देश की एकता अगर तूड़ती भी है तो उनके लिए उनका स्वार्थ सर्पो परी है इसलिए इन चुनोत्यों के बीच आप मेरे देश स्वासी जनता जनारण आपकी भुमी का बहुत महत्वपन हो गई है ये लोग देश की एक जुड़ता पर चोड़ करके अपना राजनिती हीच साधना चाहते है देश इन से सतर्ग रहेगा तभी विकास के अपने लक्षों को प्राप्त कर पाएगा हमें विक्षित भारत का लक्षा हासिल करने के लिए देश की एकता बनाए रखने का प्रयास एक पल भी छोड़ना नहीं है एक कदम भी पीछे रहना नहीं है हमें निरंतर एकता के मंत्रों को जीना है एकता को साकार करने के लिए हमें अपना निरंतर योगदान देना है हम जिस विक्षेत्र में हो हमें उसमें अपना शत प्रतिशत देना है आने वाली पीडियों को पहतर भविश्य देने का केवल यह उत्तम से उत्तम मार्ग है और यही सरदार साप की हम सभी से अपेक्षा है साथियों आज से माय गौपर सरदार साप से जुड़ी एक राष्टिय प्रतियोगी ताभी शुरू हो रही सरदार साप कीज के माध्यम से देश के युवाओं को उन्हें जानने का और मोका मिलेगा मेरे परिवार जनो आज का भारत नया भारत है हर भारत वासी आज असीम आत्म विश्वास पे भरा हुआ है हमें सूनिश्चित करना है कि यह आत्म विश्वास मना भी रहे और देश बढ़ता भी रहे यह भाव बना रहे ये भंब्यता बनी रहे इसी के साथ मैं एक बार फिर आधनिय सर्दार प्रटेल को 140 करोर देश वाश्यों की तरप से विनम्रश्रत धानली देता हूं हम सब राष्टी एक ता के इस राष्ट उत्सव को पूरे उत्सां से मनाएं जीवन में एक ता के मंत्र को जीने की आदत मनाएं जीवन को हर पल एक ता के लिए समर्पित करते रहें इसी कामणा के साथ एक बार फिर आप सबी को धेर सारी बढ़ाई भारत माता की बारत माता की बारत भारत माता की बारत बहुत बहुत धन्यवाद दन्यवाद मानने प्रदान मंत्री मुहादाई श्री आपके प्रेणा दाई